हाई फ्रेंज्स आज मैं आप लोगों को स्मोकी और हाप बेक्ट पॉट का थोड़ा डिव्यू दूंगी किसका स्टॉक कैसा है यह लंबे गले वाले पॉट है यह भी स्मोकी है हाप बेक्ट है और यह मिनी सॉस है यह भी स्मोकी है हाप बेक्ट है लेकिन यह थोड़ा क्रंची मिलेगा इस बार का स्टॉक अपको क्योंकि इसको न दूसरी तरीके से रोस्ट किया गया है मतलब इसमें स्मोकीनेज भी मिले आपको और थोड़ा क्रंची भी मिले लेकिन यह जो स्टॉक है जैसे मिनी पॉट पॉलकता क्ले पॉट थिक और स्मोकी वाला यह थोड़ा आपको सॉफ्ट में मिलेगा मैं इनको थोड़ा पानी में डाल के रखती हूं और यह है स्लेट स्टॉन चिप्स वाइट में यह बहुत अर्दी है और थोड़ा मीडियम का है मतलब एकदम पतले में नहीं है थोड़ा थीक है यह देखिए इसको न एक हाथ से भी तोड़ा जा सकता है और यह जो थीक क्लेपोट है इसको यह दिया मीनी पॉट इनको हम पानी में डाल रहे हैं थीक क्लेपोट अभी है अगर कोई भी ओडर करेंगे तो आपको इस तरह के स्टॉक ही मिलेगा यह यह स्टॉक अभी अविलेबल है तो यह है अब अ स्टॉक है हमारा सबसे ज्यादा देखिए मुझे इस तरह के स्टॉक ज्यादा पसंद है यह एकदम स्मूप स्टेक्च्चर नहीं है इसमें आपको थोड़ा जिनेस लगेगा वाइट में ब्लैक रेड में नहीं लगेगा ब्लैक रेड एकदम क्रंची स्टॉक है किन्तों वा देखिए मैं इसको पाणी में डाल दिया है देखिए यह तो सौसर आप देख रहे हैं यह हाप बेक्ट है लेकिन स्मूकी भी है इसमें लेकिन आपको क्रंची मिलेगा मतलब यह एकदम सौड बिगल जाने वाला पीसिस नहीं है देखिए मैं हाथ से तोड़ रही हूँ देखिए अब अंदर से इसको देख लीजिए मेरे पास रिक्वेस्ट आया था कि आप दीदी तोड़ के दिखाईए तो देखिए मैंने इसको पानी में डाला था और यह देखिए आपके सामनी में तोड़ रही है उसको इस तरह के स्मूकी हाप बेक्ट मीनी सौसर और बि और यह है दिया दिया भी सौफ्ट है लेकिन छोटे साइज है ना इसे लिए तोलने में फिर भी तोड़ा जा रहा है देखिए और हमारे पास अभी ब्रोकेन क्लेपोट का थोड़ा स्टॉक है क्योंकि क्लेपोट आते बग जो तूट जाता है उसका थोड़ा स्टॉक अभी हमारे पास है देखिए कोलकाता क्लेपोट हमने जो थीक में बनाया था यह एक बार में बेक्ट किया गया है मतलब इसको बहु क्लेपोट अलग ही टेस्ट का टेस्ट होता है जैसे मैं बताती हूं यह लंबे गले वाले एक बार में बेक नहीं हुआ है इसको थोड़ा दूसरी तरीके से ब्रेक किया गया है लेकिन फिर भी देखिए मैंने इसको पाणी में डाल के रखा था और देखिए यह अपने आप ह ही कैसे मिघल रहा है मतलब यह कैसे खुल गया है लंबे गले वाले पॉट देखिए हुआ हमारे पास अभी ब्रोकेन क्लेपोट का कुछ स्टॉक एबलेबल है ज्यादा नहीं ब्रोकेन नॉर्मली सॉप्ट होता है दिखिए यह जो कोलकाता क्लेपोट मैं आपको दिखा र बनवाने के लिए दे दिया है यह पिछले स्टॉक का कुछ पिसे सभी है तो उसी में से मैं दिखा रही हूं देखिए यह इस तरह के क्लेपोट मुझे बहुत पसंद है मेरी अपनी खुद की चायस है यह देखिए जिसको हाप बेक्ट भी किया है हमने स्मोकी भी किया है ल हम जिस तरह से आफ लोग को दिखा आते हैं बहुत ही डिटेल में के कलेपोट देखिए यह स्मोकी हापबेक्ट वाला कोलककाता कलेपॉर्ट है इसको हमने थोड़ी देर पानी में रखा देखिए यह स्टॉक बहुत ही अर्जिस स्टॉक है हमारा सबसे क्लेप पाठ दुम और यह है फुल हाब वेक थी क्लेपोर देखिए यह भी देखिए पानी में रखने से इससे भी आपको मिट्टी का खुश्बू तो बहुत ही ज्यादा लगता है और फ्रेंड्स मेरी एक मैंने एक किस ने लिखा था मेरी एक वीडियो में के मैंने डिजर्माट की क्लेपोर्ट के बारे में सब बहुत ओको रिकमेंट किया था लेकिन किसी ने कहा कि यह नीम के पत्ते जैसे बिटर है लेकिन यह किस तरह से हो सकता है मुझे मालूम नहीं है कि नीम के पत्ते के जैसे बिटर हमारा कोई भी कि यह हो ही नहीं सकता जिन्होंने बोला है मुझे लगता है उनको कुछ प्राब्लेम हो रहा है उनकी अपनी कुछ प्राब्लेम है टेस्ट में लेकिन क्लेप बिटर नीम के पत्ते जैसे कभी भी नहीं हो सकता है यह समझने में या बोलने में कुछ प्राब्लेम होगा यह दे यह देखिए यह स्टॉक अभी थोड़ा बहुत हमारे पास है लेकिन यह सभी स्टॉक हमारे पिछले हपते का स्टॉक है नया स्टॉक त्यूस्जे को आएगा पंदरा अगस्ट तक जो अफर है उसमें हमारा यह स्टॉक रहेगा आप लोग देख लीजी यह थिक क्लेव पॉट कितना अच्छा थिक है लेकिन इसमें मिल्टी भी बहुत ज्यादा है एक एक पॉट का बर्जन दो से धाइसो ग्राम हो जाता है अच आएगा तो पांच चार आएगा तो चार ऐसे हम लोग देते हैं देखी यह होती अरधी है और देखे यहां से बिघलने लगता है यह स्टॉक इससे सौफ्ट क्लेव पॉट हमारा नहीं होता है और प्रेंस हमारा क्लेव फॉट हम बाबल रत करते हैं मैं यूटूब में बहुत सारे क्ले पॉट की चैनल देखती हूं तो वहां पे डिजार मार्ट के बारे में भी कुछ लिखा होता है तो उसका नाम मुझे याद में पूजा भठ उनका नाम है उन्होंने कहा है कि मैंने उनको बाबल रैप नहीं दिया ऐसा कुछ कुछ भी नहीं हम सभी को बाबल रैप देते हैं सभी को बाबल रैप करते हैं पहले हम पिसबोट से इसको डबल रैप करते थे लेकिन अभी हमने बाबल रैप यूज करना शूरू कर दिया है यह लोग यह पैकर्स लोग करते हैं इनको मुझे पैकिंग के बारे में कुछ भी जो मेरे पास ऐसे बहुत-बहुत कस्ट्रमर है जिनका सभी का यूटुब चानल है तो ऐसा नहीं जो बोब उनका चैनल है तो हम उनको अलग से देंगे सभी के लिए एक जैसा हमारा पैकिंग होता है सबी के लिए जो लोग चैनल चला बहुत ऐसे कस्टोमर भी ऐसे रिक्वेस्ट भी आता है कि आप मुझे फ्री में क्ले दीजिए हम आपका ऐसे कुछ रिव्यू वीडियो बनाएंगे अच्छे बोलेंगे आपका सेल बरेगा नहीं हम ऐसे भी नहीं करते हम कभी किसी को हमारे चैनल की प्रोमूट करने के लिए किसी को भी ऐसे क्ले बगारा कुछ नहीं दिया कभी और ना आगे देंगे यह हमारा रूल्स है हम दिखाते हैं आप लोग को पसंद आता है तो आप लोग लीजिए और नहीं पसंद आता है तो मत लीजिए लेकिन हम किसी को जूट- से हमारे ज्यादा बात हो जाती है वो होती भी है लेकिन सभी हमारे पास एक ही जैसा है यह स्लेट स्टों मुझे बहुत प्यारा लग रहा है तो आप लोग मैं बहुत जल्द वाइट सॉफ्ट ब्रोकेंड का एक स्टॉक आप लोगों किस्ट शेयर करूंगी वह आने वाला है आते ही मैं शेयर करूंगी वह सॉफ्ट है तो तब आप लोग और दीजेगा सॉफ्ट का बहुत जुमान रहता है और वह हम देखते हैं कितने कम प्राइज में आप लोगों को दे पाते हैं वह नया स्टॉक है आएगा और हम डालेंगे रेट ब्लैक वाइट तीनों में आएगा लेकिन वाइट सॉफ्ट आएगा और आते ही हम वीडियो डालेंगे और उसका प्राइज हम थोड़ा कम भी रखेंगे तो हम आप लोगों के लिए हर महीने कोशिश करते हैं कुछ डिसकाउंट रखने की तो इस तरह से बात मत कीजिए बहुत बुरा लगता है कि हम किसी को बाबल रब देते हैं किसी को नहीं देते हैं आप सभी लोग हमारे बहुत प्यारे हैं और यह जो आप देख रहे हैं ना पूरा स्टॉक यह पूरा स्टॉक अभी अवेलेबल है यह रिसेंट स्टॉक है पिछले हपते का और नया स्टॉक कुछ दिन बाद आने वाल है तो स्मोकी का स्टॉक देखने के लिए मैंने ये विडियो डाला है मारियन जी आपके लिए स्पेशली है मैं आपका नाम भी ले रही हूं देख लीजिए ये स्टॉक है ओके बाई फ्रेंड्स